नमस्कार दोस्तों, चक्रवाती तूफान बिपरजॉय का मध्य प्रदेश पर असर दिख रहा है और कई जगहों पर राजधानी भोपाल समेत 31 जिलों में बिपरजॉय ने प्रभावित करके रखा है और मौसम विभाग की माने तो अनेक इलाकों पर बरसात होने, उतार चढ़ाव जारी रहने और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो कैसा रहेगा पूरे मध्य प्रदेश का मौसम अगले चौबीस घंटों के दौरान, कहां पर बरसात हो सकती है, एकदम सही जानकारी, सटीक जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। और मध्य प्रदेश में तीस से अधिक जिलों में दोस्तों बरसेंगे बरदा और जबरदस्त बरसात होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप भी जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते हैं पूरे मध्य प्रदेश के, तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश मौसम विभाग के अनुसार चक्रवाती तूफान बिपरजॉय अब धीरे धीरे उत्तर प्रदेश की ओर बढ़ा है और धीरे धीरे इसका प्रभाव कम होते जा रहा है। लेकिन दोस्तों मध्य प्रदेश के अधिकांश इलाकों पर इसने असर जमा के रखा था। अगले दो दिनों के दौरान इसके चलते ग्वालियर, चंबल संभाग के साथ साथ उत्तर प्रदेश से लगे सीमावर्ती सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी आदि जिलों में इसका असर देखने को मिलेगा और इसके साथ ही तीस से अधिक जिलों में बरसात होने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो पच्चीस जून के आसपास प्रदेश में मानसून यानी मध्य प्रदेश में मानसून जो है ना पच्चीस जून के आसपास आने की संभावना है। इसके बाद लगातार बरसात का दौर देखने को मिलेगा और मध्य प्रदेश के मौसम में इस समय बड़ी तेजी से परिवर्तन हो रहा है। एक और जहां दोस्तों सुबह के समय यहां पर धूप के तेवर देखने को मिल रहे हैं, वही शाम होते होते काफी मौसम बदल रहा है और चक्रवाती तूफान बिपरजॉय ने अपना असर दिखाते ही बताया जा रहा है कि विभिन्न इलाकों पर दो दिनों तक बरसात की गतिविधियां जारी रहने वाली है। तीस जिलों में बरसात होने की संभावना है। मौसम विभाग ने भोपाल संभाग, ग्वालियर, चंबल संभाग, जबलपुर संभाग समेत तीस जिलों में बरसात होने की आशंका जताई है। मौसम विभाग के अनुसार अभी मध्य प्रदेश के दो दिनों तक तूफान के प्रभाव से चालीस से पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के साथ साथ कई जिलों में भारी बरसात और कुछ कुछ इलाकों पर हल्की बूंदाबांदी होने देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से तापमान में तेजी से गिरावट दर्ज की जाएगी। और वही मौसम विभाग का कहना है कि इस सप्ताह दोस्तों अंत तक प्रदेश में मानसून भी अपनी दस्तक दे सकता है और पच्चीस जून में प्री मानसून की गतिविधियां सक्रिय होने के साथ मौसम में लगातार बरसात का दौर बना रहेगा। मध्य प्रदेश में अगले चौबीस घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के भिंड, मुरैना, श्योपुर कला, कटनी, पन्ना, दमोह, सागर, टीकमगढ़ और निवाड़ी में बरसात होने की संभावना और इसके साथ ही भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, बैतूल, हरदा, देवास, शाजापुर, आगर मालवा, रीवा, सतना, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा और पन्ना में बरसात के आसार है। इसके अलावा अगले दो दिनों तक नर्मदापुरम, बैतूल, देवास में तेज हवाओं के साथ बरसात की संभावना बनी हुई है। मौसम में हलचल देखने को मिली, उतार चढ़ाव जारी रहा और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन भी देखने को मिला। वही दोस्तों यहाँ पर अनेक इलाकों पर बरसात की गतिविधि आगामी चौबीस घंटों में अनेक इलाकों पर आंधी चलने के आसार और ग्वालियर, चंबल संभाग में, जिला में और गुना में भी मौसम बदलते हुए नजर आएगा। वही दोस्तों नरसिंहपुर जिले में तैंतालीस डिग्री से सर्वाधिक तापमान अधिकतर दर्ज किया गया। सीधी में बयालीस पॉइंट छह, उमरिया में चालीस पॉइंट पांच और रीवा में इकतालीस पॉइंट आठ, भोपाल में अड़तीस, ग्वालियर में उनतीस पॉइंट पांच, इंदौर में चौंतीस पॉइंट सात और अधिकतम तापमान दर्ज किया गया। और बारिश के कारण प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में चालीस डिग्री के नीचे तापमान पहुंचा है। मौसम में बदलाव है, गर्मी का प्रकोप है, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बदलाव होगा और चालीस से पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के साथ कुछ जगहों पर बरसात होने की संभावना है। तो कई जगहों पर आगामी चौबीस घंटों के दौरान ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर में और यहाँ पर कई जिलों में हल्की बरसात तो कई जगहों पर मौसम में हलचल के साथ उतार चढ़ाव जारी रहने की संभावना भी जताई जा रही है।
मौसम विशेषज्ञों की माने तो यहाँ पर जबलपुर, कटनी समेत बादलों की आवाजाही बनी रहेगी और मौसम में परिवर्तन होगा, बरसाती गतिविधियां जारी रहेगी और कुछ इलाकों पर छिटपुट तो कई जगहों पर बादलों की आवाजाही के साथ मौसम भी बदल सकता है। यहाँ पर दोस्तों मौसम विशेषज्ञों की माने तो जो है अनेक इलाकों पर विदेशी में उन्नीस पॉइंट जो है, विदिशा में उन्नीस पॉइंट पांच मिलीमीटर, शिवपुरी में उन्नीस मिलीमीटर, गुना में सत्रह मिलीमीटर, ग्वालियर में दस पॉइंट छह मिलीमीटर, भिंड के गोधा में यहाँ पर बताया जा रहा कि नौ मिलीमीटर, बुरहानपुर नेपानगर में सात मिलीमीटर, अशोकनगर में सात मिलीमीटर और विभिन्न इलाकों पर बरसात की गतिविधियों में दोस्तों जो है काफी ज्यादा जगहों पर उतार चढ़ाव जारी रहा। लेकिन अब जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी समेत अगले सात दिनों तक बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। तापमान में भारी गिरावट, बरसात होने, मौसम में हलचल, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। तो अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताना। अब दोस्तों यहाँ पर एक एक जिले की बात करें तो जबलपुर में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा। पूरे सात दिन बूंदाबूंदी बरसात होने, बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और कई जगहों पर मौसम में हलचल देखने को मिलेगी। वही दोस्तों यहाँ पर जबलपुर के साथ कटनी में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस, तीन दिन बरसात होगी, बादल छाएंगे। रविवार, सोमवार, मंगलवार को बरसात, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बदलाव होगा। वही दोस्तों यहाँ पर भोपाल की बात करें तो छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस, शनिवार, रविवार, सोमवार से बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव की गतिविधियां जारी रहेगी। यहाँ पर सीधी में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में पैंतीस छत्तीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। रविवार, सोमवार, मंगलवार को बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बड़वानी की बात करें तो अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस के करीब तापमान रहेगा। शनिवार, रविवार, सोमवार को बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव और कुछ जगहों पर भारी बरसात की गतिविधियां देखने को मिलेगी। यहाँ पर ग्वालियर में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय तो दिन में तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, बरसात होगी, मौसम में हलचल, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और यहाँ पर सोमवार, मंगलवार, बुधवार से भारी बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि विभिन्न इलाकों पर धार का मौसम बदलेगा। रात के समय पच्चीस छब्बीस तो दिन में तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा। रविवार, सोमवार, मंगलवार से बरसात होगी, मौसम में हलचल, बिजली चमकने, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और बादलों की आवाजाही के साथ मौसम बदल सकता है। वहीं दोस्तों यहाँ पर उज्जैन की बात करें तो छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा। शुक्रवार, शनिवार, रविवार को बरसात होगी, मौसम में हलचल, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और कुछ इलाकों पर भारी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। यहाँ पर हरदा की बात करें तो हरदा में भी मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। रात के समय अट्ठाईस उनतीस तो दिन में बत्तीस तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा। रविवार, सोमवार, मंगलवार को भारी बरसात होने, बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन होगा। इंदौर में पच्चीस छब्बीस रात के समय दिन में तैंतीस बत्तीस के करीब तापमान रहेगा। शनिवार, रविवार, सोमवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम बदलेगा। शिवपुरी में दोस्तों छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। सोमवार, मंगलवार को भारी बरसात, बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। मंदसौर में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस पूरे सात दिन बूंदाबूंदी होगी, बादल छाएंगे, मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और बादलों की आवाजाही के साथ मौसम बदल सकता है। कुछ इलाकों पर भारी से भारी मौसम में बदलाव के साथ उतार चढ़ाव जारी रहने और मौसम में परिवर्तन होते हुए नजर आएगा। वही दोस्तों यहाँ पर रायसेन में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, पूरे सात दिन बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ बरसात होगी और बिजली चमकने के लेकर आसार है। शाजापुर में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय तो दिन के समय यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम में बदलाव आने के संकेत है। विदिशा में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा, पूरे सात दिन बादल छाएंगे, बरसात होगी, मौसम में हलचल, उतार चढ़ाव जारी और कुछ कुछ इलाकों पर भारी बरसात की गतिविधियां तो कई जगहों पर मौसम में भारी बदलाव आने के संकेत है। श्योपुर में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस चार दिन बादल छाएंगे, रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। अशोकनगर में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तीस इकतीस चार से पांच दिन छिटपुट और सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ बिजली चमकने को लेकर अलर्ट है। वही दोस्तों सतना में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस तीन दिन बादल छाएंगे, रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव और भारी बरसात की गतिविधियां देखने को मिलेगी। गुना में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस पूरे चार दिन छिटपुट, सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव आने के संकेत है। खंडवा में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में पैंतीस छत्तीस के करीब तापमान रहेगा, तीन दिन छिटपुट, रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होगा। डिंडोरी में छब्बीस पच्चीस के करीब रात के समय दिन में बत्तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा, शनिवार रविवार सोमवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम बदलेगा। होशंगाबाद में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, दो दिन बादल, शनिवार रविवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। सिंगरौली में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, शनिवार रविवार सोमवार से भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। उमरिया में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस तीन दिन छिटपुट, रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। रतलाम में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात, बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन होगा। राजगढ़ में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तीस इकतीस पूरे सात दिन बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। देवास में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तीस इकतीस दो दिन छिटपुट, रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। छतरपुर में दोस्तों पच्चीस छब्बीस रात के समय दिन में अट्ठाईस उनतीस भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होगा। अलीराजपुर में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में पैंतीस छत्तीस तीन दिन हल्की बरसात, रविवार सोमवार को भारी बरसात और बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा। बुरहानपुर में अट्ठाईस उनतीस रात के समय तो दिन के समय छत्तीस सैंतीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन छिटपुट, रविवार सोमवार को भारी बरसात और बिजली चमकेगी। भिंड में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस तीन दिन छिटपुट, रविवार सोमवार मंगलवार को भारी बरसात और बिजली चमकेगी। सागर में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तीस इकतीस चार से पांच दिन भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। नीमच में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस पूरे सात दिन बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। दतिया में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में इकतीस बत्तीस सात दिन बादल छाएंगे, बरसात होगी, भारी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। पन्ना में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में अट्ठाईस उनतीस पूरे सात दिन भारी बरसात, बिजली चमकने, मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ बदलाव होने के आसार है। वही दोस्तों सीहोर का भी मौसम बदल सकता है, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ भारी बरसात होगी। और यहाँ पर रीवा सिवनी का भी मौसम बदलेगा। सिवनी रीवा में दोस्तों अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस भारी बरसात और बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा।
सिवनी, शहडोल, दमोह, टीकमगढ़, झाबुआ, मुरैना, नरसिंहपुर, बालाघाट, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल, अनूपपुर, आगर, निवाड़ी समेत अनेक इलाकों पर बरसात की गतिविधियों में इजाफा और उतार चढ़ाव जारी रहेगा। तो यह था पूरे के पूरे दोस्तों जो है मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।